वेलकम बैक, मैं आपका सुशील सर एक बार फिर से FUNDAMENTAL CLASSES में स्वागत करता हूँ। और आज मैं आपको लेकर के आया हूँ क्लास टेंथ मैथ। मैथ में सबसे पहला क्वेश्चन आता है आपका बहुविकल्पीय, और जो आपका छः अंक का होता है, जो बड़ी आसानी से प्राप्त किए जा सकते हैं। तो आज मैं बहुविकल्पीय प्रश्नों के बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में हिंदी और क्लास टेंथ में इंग्लिश में मैंने जितने भी क्वेश्चंस को बताया था वो सारे क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में मिले हैं। 95% वो क्वेश्चन थे जो आपके एग्ज़ाम में पेपर में रखे हुए थे। तो उनकी सफलता को देखते हुए मैंने आज मैथ के कुछ क्वेश्चंस को डालने का निश्चय किया। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। लेकिन उससे पहले मैं ये कहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और उसके बराबर में एक बेल आइकन होता है उसको ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी नेक्स्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सकें। तो आइए शुरू करते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। तो बहुविकल्पीय प्रश्न में सबसे पहला प्रश्न हमने लिया है कि के के किस मान के लिए समीकरण three x minus y plus eight बराबर जीरो और सिक्स एक्स माइनस के वाई बराबर माइनस सिक्सटीन संपाती रेखाएं निरूपित करते हैं। इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा है कि चित्र में ए बी सी डी एक आयत है, यानी इस चित्र में ए बी सी डी एक आयत है और ए बी की लंबाई ज्ञात कीजिए। ए बी की लंबाई ज्ञात करना है जबकि इसका विकर्ण हमारा टेन सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इसके जो उत्तर हैं उनमें से आप देखिए अट्ठारह सेंटीमीटर, नौ सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और छः रूट दो सेंटीमीटर। इसके बाद में जो थर्ड क्वेश्चन है हमारा, थर्ड क्वेश्चन हमने लिया है यदि साइन ए बराबर एक बटे दो तो कॉट ए बराबर कितना होगा। तो इसके जो आंसर है वो है वन अपॉन रूट थ्री पहला, दूसरा है आपका रूट थ्री और तीसरा है रूट थ्री अपॉन टू और फोर है हमारा वन। इसी प्रकार से जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर, वो हमने लिया है m का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए four x square minus six x minus x और ब्रैकेट में हमारा एक्स माइनस थ्री से पूर्णतः विभाजित हो। तो इसके जो आंसर हैं वो हमारे हैं अट्ठारह से अट्ठारह, पैंतालीस, बीस और छत्तीस। इनमें से कोई एक आंसर ठीक है, आप सॉल्व करके इसको देख सकते हैं। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ए पी दस कॉमा सात कॉमा चार डॉट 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 का तीसवां पद है, ठीक है। तो इसका कौन सा हो जाएगा, एक 97 है, एक 77 है, एक माइनस का 77 है, एक माइनस का 87 है। तो ये हमारे क्वेश्चन हैं फोर फाइव, तो इनको आप करें, उसके बाद में आंसर मैच करें।
फिर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हमने लिया है दो बिंदुओं के निर्देशांक माइनस आठ कॉमा ज़ीरो तथा एट ज़ीरो कॉमा माइनस आठ हैं। इन बिंदुओं से बने रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक हैं। तो ये हमारे जो आंसर हैं वो हमारे हैं माइनस का एट फोर और आपका बी है फोर कॉमा माइनस का एट और आपका सी है minus four comma minus four और डी आपका फोर कॉमा फोर। इसी प्रकार से जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो cos sixty cos cos sixty degree cos thirty degree minus sine sixty degree और साइन थर्टी डिग्री का मान। इसमें ज्ञात करना है तो मान आपका zero one under root three upon two और डी है वन अपॉन टू। इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एट, वो निम्नलिखित में से किस घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती? यानी ध्यान दीजिए ये प्रायिकता चैप्टर से है कि निम्नलिखित में से किस घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती। वन अपॉन थ्री पहला है, दूसरा है हमारा ज़ीरो पॉइंट वन, तीसरा है थ्री परसेंट और फोर है हमारा सत्रह अपॉन सोलह। ठीक है, इसके बाद में नाइन क्वेश्चन हमने लिया है वो बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स और माइनस का थ्री के शून्यक है। इसके कौन से शून्यक है? नंबर वन है आपका माइनस का थ्री कॉमा वन, दूसरा है माइनस का थ्री माइनस वन और तीसरा है थ्री कॉमा माइनस वन और चौथा है थ्री पॉइंट वन, नहीं थ्री कॉमा वन। ठीक है, फिर इसके बाद में हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेन, वो है के के किस मान के लिए समीकरण युग्म x minus two Y बराबर तीन और three x plus k y बराबर वन का एक अद्वितीय हल होता है। इसमें जो k का मान है वो माइनस का सिक्स है पहले में, दूसरा हमारा k बराबर ज़ीरो केवल और c बराबर है k not equal to zero और d आपका k is not equal to minus का सिक्स। इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है किसी समांतर श्रेणी में यदि d बराबर माइनस फोर कॉमा एन बराबर सेवन और a बराबर ए एन बराबर फोर है तो a का मान ज्ञात कीजिए। इनके ऑप्शन है छः, सात, बीस और अट्ठारह। इसी प्रकार जो हमारा नेक्स्ट एंड इसका लास्ट क्वेश्चन मैंने लिया है कि समांतर श्रेणी माइनस ग्यारह, माइनस आठ, माइनस पाँच डॉट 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 का पहला धनात्मक पद है माइनस दो और इसका दूसरा है वन, तीसरा है माइनस फोर और चौथा है थ्री। तो देखिए ये मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं और इसी प्रकार से इस तरीके के मिलते जुलते क्वेश्चंस को आप और तैयार कर लें जिससे आपको बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये मिल जाएंगे। और इसके बाद में हम नेक्स्ट वीडियो लेकर के आते हैं अति लघु लघु पर। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। यदि वीडियो हमारा अच्छा लगे तो दोस्तों में शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए।